Asalam o Alikum friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं रमज़ान मुबारक की बहुत ही स्पेशल dahi bhalle की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे आप दही बड़े भी कहते हैं। बिल्कुल बाज़ार जैसे नरम फूले हुए घर में दही भल्ले हम तैयार करेंगे। तो टाइम वेस्ट किए बिना रेसिपी स्टार्ट करते हैं। भल्ले बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो कप बेसन लिया है, उसमें हाफ़ टेबल स्पून साबुत ज़ीरा, हाफ़ टी स्पून अजवाइन का पाउडर। अगर अजवाइन का पाउडर ना हो तो साबुत अजवाइन शामिल कर दीजिएगा। हाफ़ टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून कसूरी मेथी। तो बस इसके अंदर इतने से ही स्पाइसेस जाएंगे जो बिल्कुल बाज़ार जैसा फ्लेवर देंगे। अब आपने एकदम से इसके अंदर पानी नहीं शामिल करना। अगर आप एकदम से पानी शामिल कर देंगे तो ये बिल्कुल पतला सा बैटर तैयार हो जाएगा, जो हमें बिल्कुल नहीं चाहिए। तो थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करेंगे और विस्क की मदद से इसको अच्छे से हिला लेंगे। आप स्पून की मदद से या हाथों की मदद से भी अच्छे से बैटर को तैयार कर सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी शामिल कर कर हमने इसका एक गाढ़ा सा बैटर तैयार कर लिया है। अब हम इसके अंदर हाफ़ टी स्पून मीठा सोडा शामिल करेंगे और तकरीबन पाँच से सात मिनट के लिए अच्छे से इसको विस्क करेंगे। जितना अच्छा आप इसको फेंटेंगे उतना ही फ्लफ़ी होगा, जिससे हमारे भल्ले बहुत ही अच्छे तैयार होंगे और फूले फूले से बनेंगे। इतना गाढ़ा आपने बैटर रखना है। अब इसको मिक्स करने के बाद दस मिनट के लिए हमने रेस्ट दी थी। दूसरी साइड पर हमने पैन में ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब एक स्पून की मदद से थोड़ा थोड़ा बैटर करके डालते जाएंगे और भल्ले बना लेंगे। आप हाथों की मदद से भी बना सकते हैं, जैसे आपको आसान लगे, लेकिन मिक्सचर आपने बिल्कुल थोड़ा थोड़ा शामिल करना है। देखिए जैसे जैसे हम डाल रहे हैं ये ऑयल के ऊपर आते जा रहे हैं, इससे मतलब है कि हमारा बैटर बहुत ही फ्लफ़ी तैयार हुआ है। अगर आप बैटर को बहुत अच्छे से फेंटेंगे तो आपके बहुत ही अच्छे से भल्ले तैयार होंगे। अब एक मिनट के लिए एक साइड से फ्राई करने के बाद इसकी साइड को चेंज करेंगे। अभी तक हम हाई फ्लेम के ऊपर भल्ले फ्राई कर रहे थे, लेकिन साइड चेंज करने के बाद अब हम फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे ताकि भल्ले हमारे अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाएं। अगर फ्लेम को आप हाई रख के फ्राई करेंगे तो ये बाहर से जल जाएंगे और अंदर से बिल्कुल कच्चे रहेंगे। इसी तरह साइड को चेंज करते हुए दस से बारह मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम इनको फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पर आपने इनको फ्राई नहीं करना। जब हम बारह मिनट के लिए इनको फ्राई करेंगे तो ये अंदर तक बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और कच्चे नहीं रहेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारे भल्लों का बहुत ही खूबसूरत सा कलर भी आ गया है। अब हम एक छलनी की मदद से निकाल लेंगे।
तो देखिए, बिल्कुल बाज़ार जैसे फूले फूले से हमारे भल्ले तैयार हुए हैं। अगर आप रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह इनका टेस्ट भी इसी तरह बनेगा जैसे बाज़ार से आप लाते हैं। अब यहाँ पर हमने 750 ग्राम दही लिया है। दही को सबसे पहले अच्छे से फेंट लेंगे, फिर इसमें भल्ले शामिल करेंगे। भल्ले हम पहले शामिल करेंगे ताकि दही में अच्छे से सोक्ड हो जाएं और इनको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें दो बड़े साइज़ के प्याज बारीक कटी हुई शामिल करेंगे। दो उबले हुए आलू शामिल करेंगे क्यूब्स में कटे हुए। एक बड़े साइज़ का टमाटर क्यूब्स में कटा हुआ, बारीक कटा हुआ फ्रेश पुदीना, बारीक कटा हुआ फ्रेश धनिया, बारीक कटी हुई दो सब्ज़ मिर्चें। अब हम इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो अब इसमें कुछ स्पाइसेस जाएंगे जिसमें वन टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून नमक, हाफ टेबल स्पून साबुत ज़ीरा, हाफ टेबल स्पून चाट मसाला। तो बस इस पॉइंट पर इतने से ही आपने मसाले शामिल करने हैं। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक घंटे के लिए इसको फ्रिज में रख देंगे ताकि ये बहुत अच्छे से ठंडे हो जाएं। जब भी दही भल्ले बनाएं तो उनको हमेशा ठंडा ही सर्व करें। तो एक घंटे के बाद अब हम इसको एक प्लेट में सर्व करेंगे और बिल्कुल बाज़ार जैसा ही हम इसको घर में भी सर्व करने का तरीका बताएंगे। सर्व करने के बाद सबसे पहले हम इसके ऊपर चाट वाली पापड़ी डालेंगे, फिर इसके ऊपर थोड़ा सा टमाटर केचप डालेंगे। टमाटो केचप के बाद अब हम इसके ऊपर खट्टी मीठी इमली की चटनी डालेंगे। आपको बिल्कुल ऐसे लगेगा कि आप बाज़ार से लेकर आए हैं। ये बहुत ही मज़ेदार घर आप बाज़ार जैसे तैयार कर सकते हैं। अब थोड़ा सा फ्रेश धनिया डालेंगे और थोड़ा सा चाट मसाला। तो देखिए, बिल्कुल बाज़ार जैसी सर्विंग हमने आपको घर बता दी है। आप जब भी दही भल्ले सर्व करें तो ज़रूर इस तरह सर्विंग करिएगा। अब यहाँ पर मैं आपको दिखाऊंगी कि हमारे भल्ले बहुत ही नरम तैयार हुए हैं। आप इस तरह रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा, इंशाअल्लाह आपको पसंद भी आएगी और आपके बाज़ार जैसे दही भल्ले घर तैयार होंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। हमें दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।